हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। आज आपके साथ में मैं 10 ऐसे kitchen tips शेयर करूँगी जिसके आपका काम जो है घंटों का काम मिनटों में होने वाला है और झटपट बिना किसी तामझाम के लाखों रुपए आपके बच जाएँगे अगर आप ये छोटे छोटे टिप्स जो हैं फॉलो करेंगे। तो सबसे पहला टिप्स मेरा जो है इस आलू के चिवड़े को लेकर है, जिसे बनाना तो सभी लोग चाहते हैं लेकिन पॉसिबल नहीं होता है फ्रेंड। तो इस तरह से आप कोई भी आलू ले सकते हैं। उसके बाद में जो है इस तरह से आप इसको अच्छे से छील कर पानी में डाल लीजिए। बस पानी में डालना ज़रूरी है, पानी में डालेंगे तो आपके आलू जो है बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे। इस तरह से देखिए मैंने बड़े बड़े लच्छे इसके निकाल लिए हैं। पानी में इसको दो से तीन बार आप अच्छे से वॉश कर लीजिए, बिल्कुल पानी जो इसका क्लीन होना चाहिए। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है फ्रेंड्स, इसी तरह से आपको एक रात के लिए छोड़ देना है। उसके बाद फिर से आप एक बार इसको अच्छे से वॉश कर दीजिए। अगर पूरी रात का टाइम नहीं है आपके पास तो तीन से चार घंटे इसको आप रेस्ट पर रख दीजिए। उसके बाद जो देखिए इस तरह से मैंने पानी गर्म कर दिया है, सारे लच्छे इसके अंदर डाल देंगे। ये आलू के चिवड़ा फ्रेंड्स आप जो हैं मात्र मात्र जो है दस रुपये में बन बनाकर तैयार करेंगे घर पर, और मार्केट में जो है काफ़ी महंगे मिलते हैं। तो देखिए हल्का सा हमें इसको गर्म करना है। गर्म करने के बाद तुरंत ही आप इसे धूप में सुखा दीजिए। धूप में सुखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। धूप में सुखाएंगे तो इससे आपके आलू के ये चिवड़ा जो है फ्रेंड एकदम जो है वाइट बना रहेगा। तो ये देखिए चार से पाँच घंटे में या फिर एक दिन की धूप में आराम से सूख जाते हैं। तो अभी मैं आपको इन्हें तल के भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड कितनी आसानी से जो है और कितने लंबे लंबे एकदम वाइट हमारा जो है चिवड़ा बन के रेडी हुआ है। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगता है। तो मैंने इसको तीन तरह से शेयर किया है। पूरा वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं या फिर मैं आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी। दस रुपये में हमारा ढेर सारा चिवड़ा जो है बन के रेडी हो चुका है। इसको आप एक बार बनाकर साल दो साल तक आराम से स्टोर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सेकंड टिप जो है मेरी बीटरूट को लेकर है। बीटरूट की सब्ज़ी जो है हर किसी को नहीं पसंद होती है, किस क्योंकि इसका कोई भी स्वाद नहीं होता है, इसलिए खाने में इतना अच्छा नहीं लगता है। बच्चों को तो पर्सनली बिल्कुल भी नहीं पसंद होता है, वो इसको अवॉइड करते हैं। लेकिन आज मैं आपके साथ में ऐसी सब्ज़ी शेयर करूँगी कि बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये बीटरूट की सब्ज़ी जो है फ्रेंड बहुत ही कम मसालों में बनकर तैयार होती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके लिए एक बीटरूट ले लिया है, तीन मैंने यहाँ पर टमाटर ले लिया है। टमाटर ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं तो डालिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो एक बीटरूट को लेकर अच्छे से वॉश करने के बाद इसको छील लिया है। अभी हम इसको करेंगे कद्दूकस। इसको आप छोटे छोटे टुकड़े काट के भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से कद्दूकस करके बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी सब्जी। तो देखिए सभी को मैंने इस तरह से बड़े बड़े लच्छे में कद्दूकस कर लिया है।
दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर टमाटर भी काट लिए, कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। इसमें डालेंगे लहसुन, जीरा और देखिए थोड़ा सा डालेंगे इसमें लहसुन की कलियाँ। लहसुन डालना फ्रेंड्स इसमें ऑप्शनल है, इसी से जो है सारी सब्जी का टेस्ट बदल जाता है, बहुत ही टेस्ट सब्जी बनती है। प्याज आप इसकी प्याज और टमाटर आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन लहसुन डालना इसमें ऑप्शनल है। तो देखिए लहसुन को अच्छे से सौते करने के बाद इसमें डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ बीटरूट और इसमें सब्जी में जो है पानी बिल्कुल भी नहीं डाला जाता है। और देखिए टमाटर भी अभी मैंने डाल दी है, अच्छे से एक बार जो है इसको रोस्ट कर देंगे। अभी हम डालेंगे मसाले, बहुत ही सिंपल मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और डालकर एक बार इसको ढक्कन लगाकर पाँच मिनट तो अच्छे से भूनिए और सब्ज़ी आपकी बनके रेडी हो चुकी है। बहुत ही कम टाइम में सब्ज़ी बन जाती हैं। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स हमारी जो है ग्वारफली को लेकर है। इसकी सब्ज़ी भी जो है बहुत ही ज़्यादा जो है पसंद नहीं होती है सभी लोगों को। इसका स्वाद भी जो है काफ़ी कुछ जो है चेंज होता है, इसलिए यार किसी को ये सब्ज़ी नहीं पसंद होती है। लेकिन आज जो मैं तरीका आपके साथ में शेयर करूँगी, इससे जो है सभी टूट पड़ेंगे सब्ज़ी को खाने के लिए। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट ये सब्ज़ी आज बनने वाली है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया ढाई सौ ग्राम ग्वारफली। इसको मैंने इस तरह के अच्छे से साफ़ करने के बाद टुकड़ों में काट लिया है। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है। ऑयल गरम करने के बाद इसके अंदर डालेंगे हम जीरा। जीरा डालने के बाद लहसुन मैंने यहाँ पर कुछ कलियाँ कद्दूकस कर ली हैं, उनको भी अच्छे से यहाँ पर सौते करेंगे। इस सब्जी में फ्रेंड्स लहसुन का स्वाद बहुत ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो अभी हम डालेंगे ग्वारफली। सारे ग्वारफली को डाल देना है और डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। थोड़ा सा नमक डाल दीजिए ताकि जल्दी से कुक हो जाए। अभी हम इसको ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट इसी तरह से पकने देंगे। बीच में आप एक दो बार चेक कर सकते हैं, पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। तो ये देखिए सब्जी जो है हमारी आधी कुक जो है हो चुकी है। अभी हम डालेंगे इसके अंदर मसाले। तो मसाले में मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, नमक और धनिया पाउडर डालकर इसको भी एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम बहुत ही सीक्रेट चीज़ डालने वाले हैं फ्रेंड, जिससे सारी सब्जी का स्वाद जो है बदल जाएगा और बहुत टेस्ट बनेगी। तो ये है टमाटर की चटनी। तो इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पर दे रखी है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। इस चटनी को आप दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो चटनी डालने के बाद अच्छे से करेंगे मिक्स। ढक्कन लगाकर फिर से इसको दो मिनट पकाएंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अभी हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी चीनी। तो एक से दो चम्मच आप चीनी डाल सकते हैं, बहुत सब्जी टेस्ट बनती है। थोड़ा सा ऊपर से धनिया डालकर सर्व करेंगे। फ्रेंड्स सब्जी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। पूरा वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पर जा सकते हैं। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स मेरी अचार को लेकर है। अचार हम जब भी बनाते हैं घर पर बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है, लेकिन आज मैं आपके साथ में ऐसा तरीका शेयर करूंगी जिससे अचार आपका लंबा तो चलेगा ही, एक से दो साल आराम से चल जाएगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आप इसे जो है तुरंत बनाकर खा सकते हैं। ऐसा तरीका शेयर करूँगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो किलो करी ले ली। इसको अच्छे से धोकर साफ़ करने के बाद इसको जो है मैं नमक डालकर खूब सारा और थोड़ी हल्दी डालकर इसको दो से तीन दिन के लिए इसी तरह से छोड़ दूँगी। बीच बीच में आप एक दो बार चेक कर सकते हैं। इसमें से अच्छा सा पानी जो है पूरा रिलीज हो जाएगा और कैरी हमारी जो एकदम सॉफ्ट हो जाएगी।
उसके बाद जो है कैरी से पूरा पानी बाहर निकालने के बाद इसे आप किसी भी कॉटन के कपड़े पर तीन से चार घंटे के लिए आराम से सुखा दीजिए फ़ैन के नीचे। उसके बाद में आप किसी भी जो है अचार का मसाला इसके अंदर डाल सकते हैं और उसके बाद तेल गर्म करने के बाद इसके अंदर डाल दीजिए। आपका अचार जो है लंबे समय तक चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसका भी पूरा वीडियो देखने के लिए लिंक मैं आपको दे दूँगी, तो आप चेक कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी फ्रेंड्स, एक बार आप बना के ज़रूर देखिए, सभी को पसंद आएगी। और इस अचार को आप तुरंत बनाकर तुरंत खा सकते हैं। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स, आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। आइसक्रीम सभी को खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं, बच्चे हो या बड़े सभी आइसक्रीम खाना चाहते हैं, लेकिन इसको बनाना थोड़ा बहुत ज़्यादा टफ होता है और गैस पर गर्म करो, वो करो, कंडेंस मिल्क बनाओ वगैरह वगैरह। लेकिन आज मैं आपके साथ में ऐसा तरीका शेयर करूँगी जिससे आप जो है उछल पड़ेंगे खुशी से। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मैंगो ले लिया है। मैंगो को अच्छे से काट कर छील कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। अभी हम इसके अंदर थोड़ी सी चीनी डालेंगे। तो वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पर चीनी ले ली है। आम काफ़ी मीठा है तो ज़्यादा चीनी का यूज़ नहीं करें। तो देखिए, अभी हम बिना पानी डाले इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए, इस तरह का हमें पेस्ट मिल जाएगा। अभी एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच मिल्क पाउडर का यूज़ किया है और थोड़ा सा ऊपर से डालेंगे दूध। तो दूध डालकर अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे, फिर से एक बार इसको चला लेंगे। तो देखिए, इस तरह का हमारा पेस्ट बनके रेडी हो चुका है। कप मैंने यहाँ पर ले लिया है सेट करने के लिए आइसक्रीम को। सभी पेस्ट को इसके अंदर डाल देंगे। बिना गैस चलाए फ्रेंड आज ये आइसक्रीम हमारी बनने वाली है। तो टूटी फूटी ऊपर से थोड़ी सी डेकोर कर देंगे जिससे दिखने में अच्छी लगेगी। इसको आठ से दस घंटे के लिए अच्छे से फ्रिज में सेट करने के लिए रख देंगे। बहुत ही अच्छी और टेस्टी आइसक्रीम बनके रेडी हो जाती हैं। तो देखिए, बहुत ही टेस्टी यम्मी आइसक्रीम बनके रेडी हो चुकी हैं। आप भी एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ आपको मेरे टिप्स कैसी लगी। तो नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स मेरी है तरबूज के छिलकों को लेकर। तरबूज हम लाते हैं अक्सर और तरबूज के छिलके जो है इस तरह से बच जाते हैं और हम इन्हें जो है बेकार समझ कर फेंक लेते हैं। तो आज के बाद जो है आप तरबूज के छिलके लाएंगे, बिल्कुल भी आपको बाहर फेंकने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर ढेर सारे तरबूज के छिलके ले लिए हैं। इनको मैंने इस तरह से नीचे से छिलका निकाल कर इसको इस तरह से बारीक बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तभी मैंने दूसरी तरफ यहाँ पर रख दिया है पानी गर्म करने के लिए। पानी गर्म हो चुका है। सारे कटे हुए तरबूज के पीस को इसके अंदर डाल देंगे और उसको 10 मिनट तक इसको अच्छे से जो है पकने देंगे। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी हम इसको पानी जो है बाहर निकालेंगे। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर दो कप चीनी गर्म करने के लिए रख दी है। इसके अंदर डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद इसको अच्छे से घुलने तक पकाएंगे और चीनी देखिए अच्छे से हमारी घुल चुकी है, इसमें उबाल आ चुका है। तो अभी हम सारे तरबूज के जो हम टुकड़े हमने काट के रखे थे वो इसके अंदर डाल देंगे। और इसके अंदर डालने के बाद फ्रेंड इसको जो है हम आठ से दस मिनट ढक्कन लगाकर इसके अंदर पकाएंगे। तो अच्छे से सारे चाशनी जो है तरबूज के जो है अंदर चली जाती हैं। इससे जो है तरबूज हमारा काफ़ी मीठा बन जाता है। तो आज हम इसकी फ्रेंड टूटी फूटी बना रहे हैं। बहुत ही जल्दी, बहुत ही टेस्टी झटपट बन के रेडी हो जाती है। मार्केट से भी टेस्टी।
आप जो है टूटी फूटी घर पे बना सकते हैं। तो मैंने इसको चार भागों में डिवाइड कर दिया है। इसके अंदर सभी हम कलर मिक्स करेंगे। तो मैंने यहाँ पर रेड, ग्रीन और येलो और एक को मैंने वाइट रखा है। सभी को इसी तरह से रात भर के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद जो है इसकी चाशनी को हम बाहर निकाल कर इसको जो है धूप में सुखा देंगे। अगर धूप नहीं आ रही है तो आप छाँव में पंखे के नीचे भी इसको जो है दो चार घंटे तक या फिर एक पूरे दिन के लिए सुखा दीजिए। तो देखिए इस तरह से पूरी हमारी टूटी फूटी जो है कलरफुल बन के रेडी हो जाती हैं। तो आप इस टूटी फूटी को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें। तो नेक्स्ट टिप फ्रेंड मेरी है फिर से मैंगो को लेकर। तो मैंगो का जूस हम किस तरह से बना सकते हैं जिससे सभी को पसंद आए। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक मैंगो ले लिया है, इसको अच्छे से काट कर इस तरह से मिक्सी में डाल देंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। थोड़ी सी हम इसके अंदर डालेंगे चीनी वन फोर्थ कप। बिना पानी डाले इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए फाइन पेस्ट हमारा बन चुका है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे दूध। तो मैं यहाँ पर एक गिलास दूध का यूज़ कर रही हूँ। एकदम ठंडा चिल दूध जो है हमें इसके अंदर डालना है। थोड़ी सी हम टेस्ट के लिए डालेंगे इलायची का पाउडर, तो बहुत ही अच्छा इससे फ्लेवर आता है। एक बार फिर से इसको टर्न कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमारा गाढ़ा गाढ़ा जो है मैंगो मिल्क शेक बन के रेडी हो चुका है। अभी हम इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए गर्मियों में एकदम ठंडा ठंडा मैंगो मिल्क शेक बन के रेडी हो चुका है। आप भी एक बार अपने बच्चों के लिए ज़रूर बनाएं, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। नेक्स्ट टिप मेरी मेरी फ्रेंड जो है फिर से तरबूज के छिलकों को लेकर हैं। तो देखिए फिर से मैंने यहाँ पर तरबूज के छिलके ले लिए हैं। इसके पीछे के पार्ट को हम यहाँ पर बाहर निकालेंगे और इसको अच्छे से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में काटने के बाद दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। अभी हम डालेंगे इसके अंदर थोड़ा सा राई और थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल दिया है। अभी हम डालेंगे इसके अंदर तरबूज के टुकड़े। ये फ्रेंड राजस्थान की बहुत ही प्रसिद्ध सब्जी है, एक बार आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्ट बनती है। अभी हम थोड़ा सा नमक डाल के इसको अच्छे से पकाएंगे। लो फ्लेम पर पकाना है, पानी बिल्कुल भी नहीं डालें। पाँच मिनट पकाने के बाद देखिए सारे तरबूज के जो टुकड़े हैं अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। उसके बाद मैंने दो तीन मिनट उसको और पकाया है तो सब्ज़ी हमारी पक चुकी है। अभी हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। तो लाल मिर्ची का पाउडर, धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक हमने पहले ही डाल दिया था। अभी हम इसके अंदर डाल रहे हैं चीनी। तो मैं यहाँ पर तीन से चार टेबल स्पून चीनी डाल रही हूँ। चीनी से जो है बहुत ही सब्ज़ी टेस्ट बनती है। तरबूज मीठा होता है और ये सब्ज़ी जो है मीठी ही बनती है। बिना पानी डाले देख सकते हैं पानी इसने इसके अंदर से रिलीज हो चुका है। इसे आप रोटी या बाजरे की रोटी के साथ में खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बनेगी। आप भी एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। इसके बाद की जो टिप्स हैं फ्रेंड वो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली हैं। तो ये तरबूज की आइसक्रीम को लेकर, तो यहाँ पर मैंने ले लिया है तरबूज। इसको हम कट कर लेंगे और आधा तरबूज हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं। इसको काट कर इस तरह से देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। बीज मैंने इसके सारे बाहर निकाल लिए, बीज आपको भी सारे बाहर निकाल लेने हैं। इसके बाद मिक्सी के जार में डालकर बिना पानी डाले इसको हम पीसने वाले हैं। उसके बाद इसको पीस के इसका अच्छे से जूस निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसका जूस से निकल चुका है। इस सारे जूस को हम छान लेंगे। अभी हम डालेंगे इसके अंदर बहुत ही सीक्रेट चीज़, जिससे सारी आइसक्रीम जो है हमारी बहुत ही अच्छी टेस्ट, एकदम मावे जैसा टेस्ट टेस्ट इसके अंदर आने वाला है। तो मैं यहाँ पर मिल्क पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। तो दो चम्मच भर के मैंने यहाँ पर मिल्क पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा फ्रेंड्स। आप भी एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर करें। तो अभी देखिए इसके अंदर थोड़ी सी हम चीनी डाल रहे हैं। तरबूज जो है वो काफ़ी मीठा है और मिल्क पाउडर भी मीठा होता है, लेकिन आइसक्रीम इससे ज़्यादा मीठी होती है, इसलिए हम थोड़ी सी चीनी का यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए सारा जूस इस तरह से बन के रेडी हो चुका है। इसको मैंने इस तरह से छान लूँगी। मैं जो भी आपकी शिकायत होती है कि तरबूज की आइसक्रीम के ऊपर बर्फ़ बहुत ही ज़्यादा आती है, लेकिन आप इस तरह से बना के ज़रूर देखिए, बिल्कुल भी बर्फ़ की शिकायत आपको नहीं होगी। तो देखिए इसको मैंने इस तरह से मोल्ड में जमा दिया है। सात से आठ घंटे में ये जो है आइसक्रीम बन के रेडी हो जाती है। इस आइसक्रीम के सामने फ्रेंड बर्फ़ का गोला भी आपको फीका लगेगा, ये मेरी गारंटी है। आप एक बार इस तरह से ट्राई ज़रूर करें। तो ये देखिए फ्रेंड कितनी परफेक्ट हमारी आइसक्रीम बन के रेडी हो चुकी है, बहुत ही अच्छी टेस्टी यम्मी। तो सबसे लास्ट और आखिरी टिप्स जो है फ्रेंड्स मेरी मैंगो को लेकर हैं कि मैंगो अक्सर जो है हम घर पर लेकर आ जाते हैं, इसको लंबे समय तक स्टोर करना चाहते हैं, लेकिन स्टोर करने का सही तरीका नहीं जानने की वजह से ये बिल्कुल भी जो है अच्छे से सेफ नहीं रहते हैं और ख़राब हो जाते हैं और इनका कलर जो है चेंज होता है, इसका टेस्ट जो है वो तो बहुत ही ज़्यादा चेंज हो जाएगा। लेकिन आज मैं आपके साथ में ऐसा तरीका शेयर करूँगी जिससे आपका टेस्ट कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होने वाला है। तो मैंने यहाँ पर एक किलो केसरी आम ले लिए, इसको अच्छे से वॉश करने के बाद आराम से इसको साफ़ कर लिया है। पानी पूरा सूखने के बाद इसका छिलका निकाल कर इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में मैं काट लूँगी। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे बहुत ही सीक्रेट चीज़। तो मैं यहाँ पर चीनी का यूज़ कर रही हूँ, तो दो चम्मच मैंने इसके अंदर चीनी डाल दी है। अच्छे से मिक्स करेंगे। चीनी डालने की वजह से बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, कलर इसका बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। तो इसी तरह से आप किसी भी डिब्बे में या एयर टाइट पॉकेट में आप डाल सकते हैं, फ्रिज में रख दीजिए, एक साल तक आराम से आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज का वीडियो आपको थोड़ा सा भी अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। फेसबुक पर अगर आप हमें देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो जरूर।